सतर सालों बाद भारत में फिर से चीते दोडने लगे पर ऐसा क्या हुआ जिसकी वज़़ से ये चीते विलूपत हो गए थे एक दोर ऐसा था जब भारत में चीतों का सिकार करना और उन्हें पालतू बनाकर अपनी सान के लिए उप्योग करना भारती सासकों में एक ट्रेंड बन चुका था जिसकी वज़ा से चीतों की संख्या तेजी से कम होती चली गई वर्तमान चतिसगड में इस्थित कोरिया जीले की राजा रामानुष प्रताप सिंग देव ने 1947 में तीन चीतों का सिगार कर उन्हें मार डाला इसके बाद भारत में फिर से कभी चीते नहीं देखे गए और 1952 में सरकार ने चीतों को विलुप्त प्रजाती मान लिया बरसों पुरानी हुई उस भूल के लिए चतिसगड का ही एक नागरिक होने के नाते पूरे चतिसगड की ओर से हम भारत के सभी नागरिकों और पसू प्रेमियों से माफी मांगते हैं सत्तर साल बाद भारत ने फिर से चीतों को बसाने के लिए सरकार ने 96 करोड रुपे खर्च किये वहीं इंडियान आइल ने भी इस प्रोजेक्ट के लिए 50 करोड रुपे दिये हैं